नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी स्टूडेंट्स का बहुत बहुत स्वागत है आज की इस नई वीडियो में। स्टूडेंट्स, आज हम आप लोगों के साथ में देखिए कार्य तथा समय के लास्ट वीडियो के साथ में आ गए हैं। तो आज आपका ये वीडियो लास्ट है और आज से आपका यह चैप्टर भी फाइनल हो जाएगा स्टूडेंट्स। तो देखिए आपका जो कार्य तथा समय है, आज का ये लास्ट वीडियो है कार्य तथा समय का, और आज आप हमारे साथ में पढ़ने वाले हैं कार्य तथा समय। देखिए हमने आपको कार्य तथा समय का पूरा डिटेल बताया, उसके बाद में हमने दो वीडियोस बनाए जिसमें आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व कराए गए। तो स्टूडेंट्स देखिए आज का जो वीडियो आपका होगा वो लास्ट वीडियो होगा, और आपसे मैं एक अपील करना चाहूँगा, एक बात आपसे बताना चाहूँगा कि ऐसी बात है कि आपको जो भी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ उसके साथ साथ आप, आप क्या करेंगे, अपने बुक से भी पढ़ेंगे। कैसे? अपने बुक से भी पढ़ेंगे, क्योंकि मैं आपको अरिहंत की बुक का क्वेश्चन सॉल्व करा रहा हूँ और सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व करा, कराना जो है इम्पॉसिबल है। तो इसलिए मैं आपको जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस दिख लग रहे हैं वो मैं आपको सॉल्व कराऊंगा, और आप यकीन मानिए इसमें से आपका हंड्रेड में से हंड्रेड परसेंट इसी टाइप से क्वेश्चन आपके पूछे जाने वाले हैं स्टूडेंट्स। आपका मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि एकदम से नंबर सेम रहेगा, बल्कि आपका क्वेश्चन का टाइप जितना भी होगा इसी टाइप से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे, हंड्रेड परसेंट श्योर है। तो आप लोगों को अगर अभी तक हमारी जो है वीडियोस को आप डेली नहीं देखते थे, रेगुलर नहीं देखते थे, तो आप टाइम नोट कर लीजिए। सुबह आपको आधा घंटे निकाल करके हमारी सुबह की डेली क्लासेस आपको सात बजे सुबह मिल जाती हैं। तो आप मैथमेटिक्स की सुबह आधा घंटा निकाल करके अटेंड ज़रूर कीजिए, और शाम को भी सात बजे आपको क्लासेस मिल जाती हैं फिजिक्स केमिस्ट्री की, तो वो भी आप लोगों को अटेंड करना है। तो चलिए स्टूडेंट्स, आज के बिना किसी देरी के हम ये पूरा का पूरा आपका क्वेश्चन सॉल्व कराने वाले हैं। आज आपका पूरा लास्ट है ये चैप्टर का, तो बेहतरीन तरीके से हम समझते हुए चलेंगे। तो इससे पहले मैं आपसे एक बार फिर से कहना चाहूँगा कि आप लोग सबसे पहले तो अपने इस वीडियो को अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में शेयर करिए, और जो इस वीडियो का लाइक एम है वो है आपका हंड्रेड, आपको हंड्रेड प्लस करके दिखाना है, लाइक आपको करना है, क्योंकि हमें भी लगे कि हाँ हमारे अगर हमारे बच्चे हमारे साथ में पढ़ रहे हैं तो वो भी अच्छा जो है उनको लग रहा है वीडियो, लाइक कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं। और आप लोग एक प्यारा प्यारा कमेंट ज़रूर कर दिया कीजिए, क्योंकि जब आपके कमेंट्स देखते हैं तो बहुत ही अच्छा लगता है हमें भी कि हाँ अगर हम पढ़ा रहे हैं तो आपका जो है कमेंट आ रहा है। तो चलिए स्टूडेंट्स, अब हम चलते हैं आपको कार्य तथा समय की तरफ लेकर के, और कार्य तथा समय का आज हम पढ़ने वाले हैं, आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट पढ़ाने वाले हैं क्वेश्चन, ठीक है। तो चलिए आज का पहला क्वेश्चन आपका जो होमवर्क का था वो हम कराते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, हमने कल आपको ये वाला क्वेश्चन दिया था होमवर्क पे। अगर आपको यही क्वेश्चन होमवर्क पे मिला था तो देखिए इसे हम सॉल्व कराते हैं। देखिएगा आपका जो ये क्वेश्चन था पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम 2012 में पूछा जा चुका है।
तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका बनता है, क्योंकि ये आपका एग्ज़ाम में पूछा भी जा चुका है और ऐसे टाइप के क्वेश्चन आपसे आते हैं, एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, आप अच्छे से पहले समझिए। कह रहा है एक नल किसी हौज़ को 10 घंटे में भर सकता है। एक नल है वो 10 घंटे में भर सकता है, दूसरा नल उसे 20 घंटे में भर सकता है। दो नल हो गए, एक तो 10 घंटे में भर रहा है, दूसरा 20 घंटे में भर रहा है और तीसरा नल 30 घंटे में भर रहा है। तो देखिए यहाँ पे कितने नल हुए, तीन नल हुए और इनका सबका टाइम अलग अलग है। कोई 10 घंटे में भर रहा है, कोई 20 घंटे में भर रहा है, कोई 30 घंटे में भर रहा है। देखिए इनका कहना है कि एक साथ अगर तीनों को खोल दिया जाए, किसको, तीनों नल को अगर एक साथ खोल दिया जाए तो कितने घंटों में हौज पूरा भर जाएगा। देखिए ये क्वेश्चन आपको थोड़ा सा सुना सुना लग रहा होगा, कैसे, वो भी अभी आपको समझ में आ जाएगा। देखिए क्वेश्चन जो है एकदम फार्मूला पे रखा हुआ है, कुछ इसमें क्वेश्चन में दम नहीं है, बस आपको फार्मूला याद होना चाहिए। मैंने आपको ऑलरेडी एक फार्मूला बताया हुआ था। अगर कभी भी आपको ए बी और सी, ए बी और सी का काम मिल जाए, A comma B comma C का काम मिल जाए कि दो घंटे में, चार घंटे में, पाँच घंटे में, मतलब इसका क्या हुआ, यम एन एन जो है यम, यम टाइम में, यन टाइम में एंड पी टाइम में, ये यम का ए का यम हो गया, बी का आपका यन हो गया और जो सी का हुआ वो पी। इतने टाइम में अगर ये सभी पूरा करते हैं तो अगर इनको तीनों को एक साथ कर दिया जाए तीनों को, तो कितने टाइम में होगा, तो इसका एक आपको फार्मूला पता होगा। अभीष्ट समय बराबर क्या होता है, समय बराबर क्या हो जाएगा इसका, इसका फार्मूला हमने अभी बताया, यहाँ पे अभीष्ट लिख लीजिएगा, अभीष्ट समय यानी कि जो टोटल समय लगेगा वो कितना हो जाएगा आपका, यम एन पी अपान में M N plus M N plus N P plus M जो है एम एन एन पी और पी एम यानी एम पी, ठीक है। इतना चीज़ आपको करना होगा। यही फार्मूला आपका हमने अभी आपको क्वेश्चन भी इसके सॉल्व कराए हैं, तो ये आपको फार्मूला इसमें लगाना था। अगर आपका क्वेश्चन लग गया होगा तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर नहीं लगा है तो आप देख लीजिए क्वेश्चन को, ये क्वेश्चन में आपका फार्मूला यूज होगा। और यम एन पी का वैल्यू हमें यहाँ पे दिया हुआ है, यम एन और पी की वैल्यू क्या दी हुई है, यम बराबर दिया हुआ है दस, क्योंकि ये हमारा पहला नल है, पहला को अगर हम मानते हैं ए तो ए का देखिए यम दिया है, और दूसरे को हम मान लेते हैं बी तो बी का देखिए बीस घंटे दिया है, तो एन बराबर क्या आपका हो जाएगा, बीस हो जाएगा। ये आवर है, आपको ये याद रखना है। और देखिए तीसरा नल, नल है आपका अगर सी, तो पी यहाँ पे दिया हुआ है, तो पी बराबर क्या दिया है स्टूडेंट्स, पी बराबर आपका थर्टी दिया है। आप इसको कुछ भी मान सकते हैं, यक्स वाई जेड भी मान सकते हैं, एम एन पी भी मान सकते हैं, जो भी आपको मानना हो आप मान सकते हैं, लेकिन फार्मूला आप नहीं चेंज कर सकते हैं। जो फार्मूला होता है फार्मूला आपको उसी स्ट्रक्चर पर रखना है। तो फार्मूला आपका अभीष्ट समय टी बराबर क्या हो जाएगा, टी बराबर आपका हो जाएगा यम एन पी। तो यम एन पी की मतलब क्या हुआ, दस गुणे यम और एन गुणे पी, तो यम एन और पी हमें लिखना है। तो यहाँ से आपका हो जाएगा, यहाँ से स्टूडेंट्स दस गुणे में बीस, फिर गुणे में तीस, क्योंकि यम एन इंटू पी हो गया, अपान में लगाएँगे क्या? यम एन, तो यम हो गया दस इंटू एन की वैल्यू बीस हो गई, प्लस में एन पी बीस गुणे तीस हो गया, फिर प्लस में पी एम तीस गुणे दस हो गया। अब देखिए अब इसे सॉल्व करना है आपको, तो सॉल्व कैसे करेंगे, दस गुणे बीस गुणे तीन, ये हो जाएगा आपका जो है छः और हज़ार, छः हज़ार हो जाएगा। अपॉन में क्या हो जाएगा, बीस धामा दो सौ और बीस तिसहियम छः सौ, छः सौ दो आठ सौ हो गया, आठ सौ तीन सौ क्या हो गया आपका ग्यारह सौ हो गया। तो यहाँ से आपका आ गया ग्यारह सौ, दो जीरो से आपका दो जीरो कट जाएगा और टी बराबर आपका क्या मिल गया, साठ बटे ग्यारह, साठ बटे ग्यारह मिल गया। अब हम देखिए यहाँ पे साठ बटे ग्यारह तो दिया है, लेकिन हमारा यहाँ पे जो ऑप्शन है, ऑप्शन में हमें कहीं पर साठ बटे ग्यारह नहीं मिल रहा है। तो अगर हमें साठ बटे ग्यारह नहीं मिल रहा है तो हम क्या करेंगे, साठ बटे ग्यारह को हम उसी रूप में बदल लेंगे जो कि ऑप्शन में हमारा दिया हुआ है। तो साठ बटा ग्यारह को हम क्या लिख सकते हैं, पाँच सही, ये क्या है आपका टी है, जितना समय तीनों लोग मिलकर के लगा रहे हैं वो दिया हुआ है। तो यह हो जाएगा पाँच सही पाँच बटे ग्यारह, क्योंकि ग्यारह पच्चे पचपन और पाँच क्या हो जाएगा साठ बटे ग्यारह, और ये आपका क्या हो जाएगा घंटा हो जाएगा, क्योंकि हमें यहाँ पे ऑप्शन जो दिए हुए थे आवर्स में दिए हुए थे, क्वेश्चन भी आवर्स में दिया हुआ था। तो यहाँ से जो आपका टी आएगा वो क्या आ जाएगा स्टूडेंट्स, फाइनली आपका टी आ जाएगा पाँच सही पाँच बटे ग्यारह। तो यही आपका राइट आंसर होगा। जब तीनों लोगों को एक साथ, यानी तीनों नलों को अगर एक साथ हम खोलते हैं तो हौज को कितने टाइम में पूरा करेगा, पाँच सही पाँच बटे ग्यारह घंटे में पूरा फुल कर देगा। तो ये आपका स्टूडेंट्स आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। तो जितने बच्चों का आंसर ये आ रहा था उनका एकदम से राइट था। अगर आप लोगों का ऑप्शन ये नहीं आया तो आपका आंसर जो है गलत है। तो आपको ये क्वेश्चन ध्यान में अब आल रख लेना है कि अगर आपको कभी भी ए बी सी का यम एन पी टाइम दिया हुआ हो और ए बी सी को तीनों एक साथ जोड़ना हो तो हम क्या फार्मूला लगाएंगे, M N P upon M N plus N P plus P M. ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये बातें आपको ध्यान देनी है और आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था। तो हमारा ऑप्शन देखिए यहाँ पे डी वाला ऑप्शन दिया है पाँच सही पाँच बटे ग्यारह घंटे, तो पाँच सही पाँच बटे ग्यारह घंटे इसका राइट आंसर आपके क्वेश्चन का हो जाएगा स्टूडेंट्स। तो देखिए ये क्वेश्चन आपका शानदार तरीके से लग चुका है। देखिए ये आपका होमवर्क में नहीं था शायद, तो अगर आपका होमवर्क में नहीं था तो कोई बात नहीं है, आप लोग परेशान मत होइएगा। ये आपका ये क्वेश्चन आप सॉल्व करने का तरीका आपको पता चल गया होगा। तो चल बढ़ते हैं हम। तो देखिए ये वाला क्वेश्चन आप लोग देखिए, ये वाला आपका शायद होमवर्क में था। तो अगर जो भी आपका क्वेश्चन है आप देखिएगा, सबसे पहले तो आप देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। आपको देखिए क्वेश्चन पढ़ना आना चाहिए कि क्वेश्चन बता क्या रहा है। तो यहाँ से देखिए जब क्वेश्चन आपका कह रहा है ए व बी अलग अलग किसी कार्य को 20 दिन में व 25 दिन में कर सकते हैं, दोनों एक साथ मिलकर कार्य करना प्रारंभ करते हैं, परंतु कुछ समय पश्चात ए कार्य को छोड़कर चला जाता है और शेष कार्य बी दस दिनों में पूरा करता है, कितने दिन बाद छोड़कर गया था। तो ये बात आपको निकालनी है कि ए जो था वो कितने दिन बाद कार्य को छोड़कर चला गया था, यही हमें फाइंड करना है। देखिए इसमें आपको एक बात ध्यान देनी है, ए और बी का अलग अलग का काम क्या दिया है, एक जो है बीस दिन और पच्चीस दिन। तो यहाँ से हमें क्या निकलेगा, हमें यहाँ पे क्या मान लेंगे, सबसे पहले तो हम मान लेंगे कि माना ए का जो है, ए जो है माना ए यक्स दिनों में काम छोड़कर चला गया, यक्स दिनों में काम छोड़कर चला गया, ये आप ध्यान दीजिएगा। तो अगर हम मानते हैं कि ए यक्स दिनों में काम छोड़कर चला गया तो आपका क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, बी ने क्या हो जाएगा, बी ने एक्स प्लस दस दिनों में कार्य किया, एक्स प्लस दस दिनों में कार्य किया, क्योंकि आपको क्या पता है एक्स दिनों में कार्य किया, कार्य किया। क्यों किया, एक्स प्लस दस दिन में क्यों किया, क्योंकि बता रहा है ए और बी दोनों जब साथ साथ में कार्य करते हैं तो एक्स दिन तक तो दोनों लोग साथ में कार्य करते हैं, लेकिन जब एक्स दिन बीत जाते हैं उसके बाद ए चला जाता है और बी क्या करता है, दस दिन और अधिक कार्य करता है। तो जब एक्स ए और बी दोनों लोग एक्स दिन तक कार्य कर रहे थे तो बी जब है एक्स से दस दिन ज़्यादा कार्य कर रहा है तो एक्स प्लस दस हो जाएगा। ये आपको क्लियर हो गया होगा। तो ए को मान लेते हैं एक्स दिनों में और बी ने एक्स प्लस दस दिनों में कार्य किया। जब इतना हमें हो गया तो हमें प्रश्न में क्या कह रहा है, ए और बी को दोनों को जोड़ना है। तो प्रश्नानुसार क्या करेंगे, ए का देखिए यहाँ पे बीस दिन दिया था, बी का दिया था पच्चीस दिन। तो यहाँ से आपको क्या निकालना है, यहाँ से जो ए का एक दिन का कार्य आ जाएगा, एक दिन का ए का एक दिन का क्या आ जाएगा आपका, एक बट्टे बीस आ जाएगा। और इसी प्रकार से बी का भी एक दिन का क्या आ जाएगा, एक बट्टे पच्चीस भाग हो जाएगा, है ना। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। तो ये आपका हो गया इतना। अब देखिए जब हमें पता है कि एक्स दिन वाला बात आ गया तो हम क्या करेंगे, दोनों को जोड़ना है हमको। तो जब हमको दोनों को जोड़ना है तब क्या हो जाएगा, प्रश्नानुसार ए और बी का कार्य, ए और बी का कार्य एक्स दिन दिया था। देखिए एक्स दिनों में, देखिए हमें यहाँ पे ये नहीं दिया है कि कितने दिन में, तो हमें जब कितने दिन में नहीं दिया है तो हम मान लेते हैं एक्स दिनों में। तो ए का जो है एक्स दिनों दिनों का कितना आ जाएगा, यक्स बटे बीस आ जाएगा। और बी का जो आपका आ जाएगा यक्स दिनों में कितना आ जाएगा, एक्स बट एक्स बट एक्स बटे पच्चीस आ जाएगा। लेकिन जो बी है ज़्यादा दिन कार्य कर रहा था तो यक्स प्लस दस बटे पच्चीस हो जाएगा। ये अब इतना आपको क्लियर हुआ होगा। तो अब हम एकदम सेम जो है प्रश्न के अनुसार जो है चलेंगे और आपका क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। देखिए प्रश्न क्या कह रहा है, ए और बी का दोनों का एक्स दिनों का कार्य जोड़ दिया जाए। तो जब एक्स दिनों का ए का जोड़ेंगे तो यक्स बटे बीस हो जाएगा और प्लस में क्या हो जाएगा आपका, यक्स प्लस दस बटे पच्चीस हो जाएगा, क्योंकि बी का कार्य क्या हो गया, एक्स प्लस दस बटे पच्चीस हो गया, क्योंकि एक्स से दस दिन ज़्यादा तक कार्य कर रहा है। अब जब इनका दोनों का कार्य हम जोड़ेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, पूरा का पूरा एक कार्य, जो एक कार्य आपका था वो पूरा का पूरा फाइनल हो जाएगा। यहाँ से जो आपका यक्स दिया है स्टूडेंट्स, ये बात आपको ध्यान देनी है, एक्स को आपको कुछ नहीं मानना है, एक्स को हमने मान लिया है, ए जितने दिनों में छोड़कर चला गया था उसको हमने यक्स मान लिया था। अब देखिए इसे हम सॉल्व करते हैं तो यहाँ से आपका हो जाएगा पच्चीस यक्स प्लस में बीस यक्स और प्लस में बीस धामा दो सौ और बटे में आपका हो जाएगा पच्चीस और बीस का लासा पाँच सौ बराबर में आपका हो जाएगा एक। अब देखिए जब इतना हो गया तो पच्चीस और बीस पैंतालीस एक्स बराबर क्या हो जाएगा आपका, तो पैंतालीस एक्स बराबर आपका हो जाएगा पाँच सौ और माइनस में दो सौ, क्योंकि दो सौ प्लस में था तो माइनस में हो गया। पैंतालीस एक्स बराबर हो जाएगा तीन सौ और एक्स बराबर हो जाएगा आपका तीन सौ बटे पैंतालीस। तो पंद्रह से काटेंगे तो पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह दुन्ना तीस, बीस बटे तीन आ गया। देखिए बीस बटे तीन का मतलब क्या हुआ आपका, एक्स का वैल्यू क्या आ गया, ए कितने दिनों में छोड़कर चला गया, ए बीस बटे तीन दिनों में छोड़कर चला गया, बीस बटे तीन दिनों में छोड़कर चला गया, ठीक है, चला गया। तो यहाँ से जो आपका यक्स हमें निकालना था, ए कितने दिनों में जा, जा रहा है, बीस बटे तीन दिनों में जा रहा है, यही हमें निकालना था। लेकिन यहाँ पे देखिए ऑप्शन में कहीं भी बीस बटे तीन नहीं दिया है, लेकिन ऑप्शन में जो दिया है बीस बटे तीन इसी में छिपा है। कैसे छिपा है ये भी आप देखिए। बीस बटे तीन को हम क्या लिख सकते हैं स्टूडेंट्स, क्या लिख सकते हैं, तीन लिख सकते हैं, छः त्रिक अट्ठारह हो गया और दो, अट्ठारह दो बीस बटे तीन हो गया आपका। तो इसे हम बीस बटे तीन को क्या लिख सकते हैं, छः सही दो बटे तीन लिख सकते हैं, मिश्र भिन्न है तो ये हमें मिश्र भिन्न के रूप में बदल देना था और से छः सही दो बटे तीन हमारा क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। यानी छः सही दो बटे तीन जो आपका यहाँ पे ए वाला ऑप्शन दिया है तो ए वाला ऑप्शन राइट हो जाएगा। और ए कितने दिनों में कार्य छोड़कर जाएगा, छः सही दो बटे तीन दिनों में ए कार्य छोड़ करके चला जाएगा। तो यहाँ से आपको क्वेश्चन सॉल्व करने का तरीका पता चल गया कि आप क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे। तो उम्मीद करते हैं अब आपको ये भी क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं और आपका अगला क्वेश्चन सॉल्व कराते हैं। देखिएगा स्टूडेंट्स, कह रहा है क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, ए की कार्य करने की क्षमता बी से तीन गुनी है, अतः किसी कार्य को ए पूरा करने में साठ दिन कम लेता है। जो ए है वो बी से ज़्यादा करता है काम, जैसे अगर बी यक्स काम करता है तो ए कितना करेगा, तीन यक्स करेगा, क्योंकि तीन गुना ज़्यादा काम करता है। इसलिए जो बी जितने दिन ज़्यादा लगाएगा उससे साठ दिन कम लगाएगा यक्स, ठीक है। तो दोनों मिलकर के इस कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे वही हमें ज्ञात करना है। तो दोनों को मिलकर के काम करना है तो हम क्या करेंगे, पहले तो एक एक लोगों का अलग अलग निकाल लेंगे। तो आपका ये जो क्वेश्चन सॉल्व होगा कैसे होगा देखिएगा, ध्यान दीजिए। मान लेते हैं कि किसी कार्य को एक दिन में समाप्त कर सकता है अगर ए, अगर ए कोई काम है उसको एक दिन में समाप्त करे, ए जो है अगर कोई काम है उसको एक दिन में समाप्त करेगा तो बी कितने दिन में समाप्त करेगा, क्योंकि तीन गुना लगाता है तो तीन गुणे एक मतलब तीन दिन में।
अगर ए है एक दिन में काम समाप्त कर रहा है तो बी कितना टाइम लेता है उसका तीन गुना लेता है, तो यक्स तीन यक्स जो है यहाँ से आपका तीन दिन में बी कार्य को समाप्त करेगा। ये इतना आपको समझ में आ गया। अब हमें निकालना है कि ए प्लस बी का एक दिन का कार्य, तो ए प्लस बी का अगर हम एक दिन का कार्य निकालें तो क्या हो जाएगा, ए का तो एक दिन का कार्य एक ही होगा, लेकिन बी का जब हम ए जो तीन दिन लगा रहा है एक काम को, तो एक दिन में कितना काम करेगा, बी जो है एक दिन में कितना काम करेगा, एक दिन में तीन दिन में एक काम कर रहा है तो एक दिन में कितना काम करेगा, एक बटा तीन काम करेगा। देखिए ए जो है एक दिन में कितना काम कर रहा है, एक काम कर रहा है, और बी देखिए एक दिन में कितना काम कर रहा है, एक बटा तीन काम कर रहा है, क्योंकि हमें पता था बी हमारा कितना काम कर रहा था तीन दिन में, तीन दिन में एक काम कर रहा था, तो इसलिए एक दिन में कितना, एक बटे तीन काम करेगा। अब हमें ज्ञात करना है ए प्लस बी का एक दिन का काम, तो ए प्लस बी का एक दिन का कार्य क्या होगा, ए प्लस बी का एक दिन का, एक दिन का कार्य, एक दिन का कार्य कितना हो जाएगा, एक प्लस एक बटे तीन हो जाएगा, क्योंकि हमें पता है ए का तो एक है एक दिन का कार्य और बी का एक बटा तीन है एक दिन का कार्य, तो यहाँ से आपका एक बट एक प्लस एक बटा तीन मिल जाएगा। तो यहाँ से जो आपका आएगा वो क्या आ जाएगा, चार बटे तीन, यानी ए प्लस बी का दोनों का मिला करके एक दिन का कार्य कितना आ रहा है, चार बटे तीन आ रहा है। तो ए और बी दोनों का जब एक बट जो है चार तीन बटे चार दिनों में दोनों मिलकर के एक, एक दिन में, सॉरी एक दिन में दोनों लोग मिलकर के चार बटे तीन कार्य समाप्त करेंगे अगर, तो आप यहाँ से क्या निकाल सकते हैं, दोनों के समयों में अंतर भी है दिया हुआ, दो दिन का अंतर समय में दिया है, क्योंकि अंतर क्यों दिया है, बोल रहा था सबसे पहले ही क्वेश्चन में बोला था, अगर ए एक दिन में कोई कार्य समाप्त करे, एक दिन में अगर ए कोई कार्य समाप्त करेगा तो बी उसी को तीन दिन में कार्य समाप्त करेगा। तो यहाँ से आपका जो अंतर दिया है दो दिया है ना, क्योंकि तीन दिन में एक लोग कर रहे हैं, एक लोग एक दिन में, तो दो दिन का अंतर यहाँ से आ रहा है। तो जब दो दिन का अंतर आ रहा है तो यहाँ से हमें क्या मिल रहा है, ए प्लस बी का, ए प्लस बी का हमें मिल रहा है तीन बटे चार। अभी हमने निकाला तीन बटे चार दिन में, ठीक है, दोनों लोग मिल करके तीन बटे चार दिन में करेंगे एक भाग पूरा। अब देखिए यदि दोनों के समयों का अंतर साठ दिन है, क्योंकि देखिए वहाँ पे अभी हमने आपको बताया जब दो दिन अंतर था तब तो तीन बटे चार आ गया, अब जब दो दिन अंतर था तब तीन बटे चार आ गया, जब दो दिन अंतर था, दो दिन अंतर था तब कितना आ गया आपका, तीन बटे चार आ गया। अब यहीं पर जब साठ दिन का अंतर हो जाएगा तो कितना आ जाएगा, साठ दिन के अंतर पर, साठ दिन के अंतर पर, दो दिन के अंतर पर इतना था तो साठ दिन के अंतर पर आपका क्या हो जाएगा, तीन बटे चार और गुणे में क्या हो जाएगा, साठ बटे दो हो जाएगा, क्योंकि जो दो दिन के अंतर पर इतना था तो साठ दिन के अंतर पर आपका क्या हो जाएगा, तीन बटे चार गुणे साठ बटे दो। अब देखिए तीन से यहाँ पे सॉरी दो से काटेंगे तो दो से आपका यहाँ से कट जाएगा तीस हो जाएगा, और फिर दो से यहाँ से चार से काटेंगे या फिर दो से काटेंगे जब तो पंद्रह हो जाएगा। पंद्रह या पैंतालीस बटे दो, क्या आ गया आपका? पैंतालीस बटे दो, यानी कि साठ दिन के अंतर पर दोनों कितने दिन में कार्य समाप्त करेंगे? पैंतालीस बटे दो दिन में। और पैंतालीस बटे दो को हम अगर मिश्र जो है मिश्र भिन्न के रूप में बदलें तो क्या हो जाएगा? बाईस सही एक बटे दो, यानी बाईस दूना चौवालीस और एक पैंतालीस बटे दो। तो यहाँ से आपका जो राइट आंसर आएगा स्टूडेंट्स क्या आ जाएगा? बाईस बटे दो आपका राइट आंसर हो जाएगा। यानी बाईस बटे दो दिनों में दोनों लोग मिलकर के काम को समाप्त कर सकते हैं। तो यही आपका राइट आंसर होगा और ऑप्शन आपका दिया है सी वाला। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स? सी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो अब उम्मीद करते हैं ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। अगर आपको कोई समस्या है तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन आप देख सकते हैं यहाँ पे बेहतरीन क्वेश्चन है, एकदम फार्मूला बेस्ड है। इसका भी आपको फार्मूला हमने बताया था। देखिए मोहन, हरीश तथा मनोज, देखिए हमारा नाम भी यहाँ पे आ चुका है स्टूडेंट्स, तो हरीश भी, क्योंकि हमारा नाम भी हरीश है तो यहाँ पे मैं भी आ चुका हूँ इस क्वेश्चन में। तो अगर आपका नाम मोहन या मनोज है तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो देखिए यहाँ पे मोहन, हरीश तथा मनोज के कार्य का अनुपात क्या है? दो अनुपात सात अनुपात ग्यारह है। यदि तीनों कुल मिलाकर सत्ताईस सौ कमाते हैं तो हरीश व मोहन मनोज के पारिश्रमिक में कितना अंतर है ये हमें ज्ञात करना है। स्टूडेंट्स हमने आपको एक फार्मूला बताया था, फार्मूला आपको याद होगा कि अगर तीन लोगों का अनुपात दिया हो और देखिए तीन लोगों का अगर अनुपात दिया हो, तीनों लोगों का अनुपात दिया हो और हमें एक एक लोग का इनकम निकालना हो, अगर तीनों लोगों का जो है अनुपात दिया है और हमें एक एक लोग का निकालना है, जैसे यम कामा यन कामा पी, तीन लोग का अनुपात दिया है, कुछ भी दिया है, और अगर हमें केवल और केवल यम एन पी अनुपात दिया है ए कामा बी कामा सी का और हमें केवल ए का निकालना है तो ए बराबर यहाँ से आपका क्या आ जाता है, ए का देखिए यम है तो यम हो जाएगा और अपान में क्या आपका हो जाएगा, M plus N plus P हो जाएगा। ये मैंने आपको बताया था। अगर यहाँ से हम बी निकालना चाहें तो बी बराबर हो जाएगा N upon M N plus P हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है स्टूडेंट्स। और अगर सी निकालना चाहें तो सी के जहाँ पे ऊपर पी हो जाएगा और नीचे पूरा का पूरा प्लस हो जाएगा। ये मैंने आपको एक फार्मूला बताया हुआ था, आपको याद अगर होगा तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं याद है तो आप याद कर लीजिएगा। तो यहाँ से आपका जो यम एन और पी दिया हुआ है तो यम बराबर दिया है दो, एन बराबर दिया है सात और पी बराबर क्या दिया है आपका ग्यारह दिया है। तो यम एन और पी हमारा क्या दिया है यहाँ पे मिला है। अब हम देखिए निकालते हैं, एक एक लोग का निकालेंगे। सबसे पहले मोहन का निकालते हैं, तो मोहन का आपका क्या हो जाएगा, मोहन। चलिए मोहन का आपका क्या हो जाएगा, मोहन का देखिए पहले अनुपात तो आपका देखिए दो दिया है मोहन का, तो दो ऊपर हो जाएगा और अपान में क्या हो जाएगा, इनका तीनों का प्लस हो जाएगा, दो प्लस सात प्लस ग्यारह, ये हो गया। तो देखिए ये क्या आपका आ गया, दो बटे में दो प्लस सात प्लस ग्यारह आपका हो जाएगा ग्यारह सात अट्ठारह और दो बीस, तो यहाँ से आपका आ जाएगा एक बटे दस। तो मोहन की जो आय आई एक बटे दस आ गई। अब एक बटे दस आने का मतलब क्या है, यहाँ पे आपको एक गुणा भी लगाना पड़ेगा क्योंकि हमें पूरे के पूरे आय भी दिए हुए हैं, यक्स भी दिया हुआ है। हमने आपको एक यक्स वाला बताया था, तो यहाँ पे हमें यक्स की वैल्यू भी दी हुई है, तो यहाँ पे इंटू में यक्स होता है, तो मतलब आपका क्या हो जाएगा मोहन का, मोहन का आपका क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, हो जाएगा एक बटे दस और गुणे में यक्स भी लगाना होता है, यक्स की वैल्यू दी हुई सत्ताईस सौ रुपये, तो गुणे में यक्स हमने लगा दिया। फार्मूला आपका जो मेन फार्मूला आपका हमने बताया था उसमें आप एक बात और नोट कर लीजिएगा, जैसे अगर ए हमें निकालना है, ए बराबर क्या हो जाएगा M upon M plus N plus P और इंटू में यक्स होता है, ये बात आपको याद रखनी है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे हमने यक्स की वैल्यू हमें दी हुई थी सत्ताईस सौ रुपये, तो हमने यक्स की वैल्यू भी यहाँ पे रख दी। अब देखिए जब आप इसे काटेंगे तो मोहन की जो आय आएगी कितनी, दो सौ सत्तर रुपये आ गई। इसी प्रकार से अब हम हरीश की निकालते हैं, तो हरीश की देखिए क्या दी हुई है, यहाँ पे आपको जो हरीश की मिल जाएगी स्टूडेंट्स, क्या मिल जाएगी, हरीश मतलब मेरा आप ही समझ लीजिएगा <laughs> तो मेरा समझ लीजिएगा कितना सात दिया हुआ है हरीश के लिए, तो मेरे लिए जब सात दिया है तो यहाँ पे आपका सात हो जाएगा और अपान में कितना जोड़ेंगे ग्यारह और सा, सात और दो क्या हो जाएगा बीस, तो सात बटे बीस हो गया और गुणे में आपका क्या हो जाएगा सत्ताईस, तो क्योंकि यक्स को भी गुणे में लगाते हैं तो यहाँ से आपका ये हो जाएगा और सत्ताईस को जब काटेंगे तो दो एक नम दो, दो तीन छः और दो पंचे दस, एक सौ पैंतीस सत्ते, एक सौ पैंतीस सत्ते क्या आपका होता है नौ सौ पैंतालीस। तो यहाँ से जो हमारा आ जाएगा हरीश का वो क्या आ जाएगा नौ सौ पैंतालीस रुपये आ जाएगा, मोहन का दो सौ सत्तर रुपये और हरीश का नौ सौ पैंतालीस रुपये। अब बचा किसका, अब बचा एक लोग का, किसका बचा, किसका, मनोज का। अब मनोज का जब बचा तो आपको पता है दो लोगों का जब निकल चुका है तो सत्ताईस सौ में से हम दोनों को घटा देंगे, तो सत्ताईस सौ माइनस में आपका क्या हो जाएगा हरीश का हो जाएगा कितना नौ सौ पैंतालीस और माइनस में इसका हो जाएगा मोहन का कितना दो सौ सत्तर। तो तीनों जब दोनों को घटा देंगे तो मनोज का बच जाएगा क्योंकि तीनों लोगों का जोड़ करके सत्ताईस सौ होता है, तो जब दो लोगों का घटा देंगे तो एक लोग का आपका मिल जाएगा। तो यहाँ से जो आपका स्टूडेंट्स मिलेगा वो टोटल कितना वैल्यू मिल जाएगा चौदह सौ पचासी। तो मोहन का चौदह सौ पचासी हो गया, हरीश का नौ सौ पैंतालीस हो गया और आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है हरीश और मनोज का, सॉरी मनोज का कितना हुआ चौदह सौ पचासी। तो हरीश और मनोज का पारिश्रमिक जो है अंतर निकालना था, तो मनोज का आपको मिल चुका है, मनोज यम बराबर क्या मिल चुका है चौदह सौ पचासी और हरीश यच बराबर आपको क्या मिल सका है नौ सौ पैंतालीस। तो दोनों का जो है अंतर निकालना है, तो यहाँ से जो अंतर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, अंतर जो आपका हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, क्या? चौदह सौ पचासी माइनस नौ सौ पैंतालीस। तो चौदह सौ पचासी में से जब नौ सौ पैंतालीस निकलेगा आपका तो क्या बचेगा? तो क्या बचेगा स्टूडेंट्स? पाँच सौ चालीस बचेगा। तो यहाँ से जो अंतर हमें मिलेगा कितने का मिल जाएगा? पाँच सौ चालीस रुपये का अंतर हमें मिल जाएगा। यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा अंतर का। तो अंतर हमें दोनों का क्या मिल चुका? मनोज और हरीश के पारिश्रमिक आय का अंतर हमें क्या मिल चुका है? पाँच सौ चालीस रुपये मिल चुका है। तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा पाँच सौ चालीस रुपये। तो देखिए पाँच सौ चालीस रुपये आपका दिया हुआ है ऑप्शन नंबर डी में, तो ऑप्शन नंबर डी इसका लॉक कर दिया जाएगा और यही आपका राइट आंसर हो जाएगा स्टूडेंट्स। तो उम्मीद करते हैं आपको इतनी चीज़ें समझ में आ गई होंगी, ये भी क्वेश्चन आ गया होगा। अगला क्वेश्चन आपका होमवर्क है, आप लोग इसका आंसर हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। पॉलिटेक्निक एंट्रेंस एग्जाम 2005 में पूछा जा चुका है और आप लोग क्वेश्चन नोट कर लीजिए, इसका आंसर हमें कमेंट में बताइएगा। स्टूडेंट्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो आप लोग प्लीज़ जो है एक कमेंट ज़रूर कीजिए, प्यारा प्यारा सा कमेंट आपका देखते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। तो आप लोग प्लीज़ जो है कमेंट करके हमसे बातें करते रहिए, ऑलरेडी हमारे साथ में जुड़े रहिएगा और आप लोग हमेशा ऑलवेज हमारे साथ में सात बजे डेली क्लासेस ज़रूर देखिए, क्योंकि आपको जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं वो हम कराते रहते हैं। तो आज से आपका ये चैप्टर भी फाइनल हो चुका है और कल से हमारा नया चैप्टर शुरू होगा। तो नए चैप्टर की शुरुआत बढ़िया से करेंगे, तो आप लोग डेली हमारे साथ में जुड़ते रहिए और हमारा साथ देते रहिए। और एक बात है, अपने वीडियो, अपने इस वीडियोस को अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में ज़रूर शेयर कीजिए, जिससे अन्य स्टूडेंट्स भी जुड़ सकें और उनको भी हेल्प मिल सके। तो चलिए स्टूडेंट्स, मिलते हैं फिर एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा। और हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, लेकिन पढ़ते ज़रूर रहिएगा क्योंकि पढ़ाई ज़रूरी है। और इस क्वेश्चन का आंसर भी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। लाइक एम आपको पता है सौ है, तो आपको सौ लाइक से ज़्यादा कंप्लीट कराना है, ये आपकी जिम्मेदारी है। तो जल्दी जल्दी से लाइक कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिएगा एक प्यारा सा। धन्यवाद।